नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है सुकृतिका class 7 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 15 विद्यामहिमा, easy explanation, solve book exercise, written अनुवाद के साथ। स्टूडेंट्स, अभी तक जितने भी चैप्टर अपलोड हुए हैं उनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट में दे दिया गया है, आप जाकर देख सकते हैं। और कोई भी चैप्टर आपको अगर लगता है कि अभी तक अपलोड नहीं हुआ है तो आप बता सकते हैं। आज चैप्टर 15 लेकर आपकी अध्यापिका प्रस्तुत हुई है। चैप्टर का नाम है विद्यामहिमा। विद्या मित्रम प्रवासेषु माता मित्रम गृहेषु च व्याधि तस्य औषधम मित्रम धर्मे मित्रम मृतस्य च। ओके, विद्या की महिमा के बारे में आज जानेंगे आप इस पाठ में कि विद्या की इंपॉर्टेंस क्या है। विद्या मित्रम प्रवासेषु, प्रवासेषु होता है जिस जगह पे हमारा आना जाना कम होता है, हम जिस जगह के लोगों को नहीं जानते, यानी कि विदेश, राइट। तो विद्या मित्रम प्रवासेषु, विदेश में विद्या मित्र है। माता मित्रम गृहेषु च, और माता, च का मतलब होता है और, और माता घर में मित्र है, गृहेषु मतलब घर में। व्याधि तस्य औषधम मित्रम, व्याधि मतलब जो रोगी इंसान होता है ना, रोगी के लिए औषधि मित्रम मित्र है। तथा मृतस्य च, तथा मतलब और, और मरने के बाद धर्म मित्र है। क्लियर? तो विदेश में विद्या मित्र है, घर में माता मित्र है, रोगी के लिए औषधि मित्र है तथा मरने के बाद धर्म मित्र है। सेकंड, किम कुलेन विशालेन विद्याहीनस्य देहिने अकुलीनो अपि, ये जो एस बना हुआ है ये प्लुत स्वर होता है तो इसे हम अ के साउंड से प्रोनाउंस करते हैं। ओके, अकुलीनो अपि विद्यावान देवेरपि सपूज्यते। कहते हैं किम कुलेन विशालेन विद्याहीनस्य देहिने, विद्याहीनस्य देहिने से स्टार्ट करेंगे। विद्याविहीन व्यक्ति के विशालेन कुलेन, कुलेन मतलब बड़े कुल में, विशालेन मतलब बड़े, कुलेन मतलब कुल में, विद्याहीन व्यक्ति के बड़े कुल में जन्म लेने का कोई लाभ नहीं। ओके, अकुलीनो अपि विद्यावान देवेरपि सपूज्यते, और छोटे कुल में, अकुलीनो होता है छोटा कुल, ओके, छोटे कुल में जन्म लेने वाला व्यक्ति विद्यावान, यदि विद्वान है तो देवेरपि सपूज्यते, देवता भी उसका सम्मान करते हैं। फिर से सुन लीजिए, विद्याविहीन व्यक्ति के बड़े कुल में जन्म लेने का कोई लाभ नहीं, क्योंकि वो पढ़ा लिखा नहीं है।
छोटे कुल में जन्म लेने वाला व्यक्ति यदि विद्वान है तो देवता भी उसका सम्मान करते हैं। ओके। अपूर्व को अपि कोशोऽयं विद्यते तव भारती। भारती किसका नाम है? माँ सरस्वती का। व्ययतो वृद्धि मायाति क्षयम आयाति संचयात। तव भारती, हे देवी सरस्वती, तव मतलब तुम्हारा, कोशो अयम, अयम होता है ये, ये मैंने बोला ना एस जो है वो अ है, ये कोश होता है खजाना, विद्यते विद्यारूपी, को अपि कोई, अपूर्व अनोखा। हे देवी सरस्वती, तव मतलब तुम्हारा, कोशो अयम ये, विद्यते विद्यारूपी, को अपि कोई, अनोखा खजाना है जो व्यय तो वृद्धि मायाती, जो व्यय करने से वृद्धि होती है उसमें यानी कि बढ़ता है, और संचयात संचय करने से यानी कि इकट्ठा करने से क्षयम आयाति नष्ट हो जाता है। हे देवी सरस्वती, तुम्हारा ये विद्या रूपी कोई अनोखा खजाना है जो व्यय करने से बढ़ता है और संचय करने से नष्ट हो जाता है। नेक्स्ट, रूप यौवन संपन्ना विशालकुल संभवाः विद्याहीनाः न शोभन्ते निर्गंधाः इव कुशं किशुंकाः। रूप यौवन संपन्ना यानी कि रूप और यौवन से संपन्न यानी कि युक्त। ओके, रूप होता है सुंदरता, सुंदरता तथा युवावस्था से युक्त, विशाल कुल संभवा ऊंचे कुल में, विशाल होता है ऊंचे, ऊंचे कुल में जन्म लेने पर भी विद्याहीना ना शोभन्ते, विद्या से रहित व्यक्ति ना शोभन्ते शोभा नहीं पाते हैं। जैसे निर्गंधा इव की शुंका, जैसे सुगंध विहीन, निर्गंधा होता है जैसे खुशबू नहीं आती, सुगंध विहीन पलाश के फूल शोभा नहीं देते, शोभायमान नहीं होते। तो क्या बताया गया? रूप यौवन संपन्ना, सुंदरता और युवावस्था से युक्त, ऊंचे कुल में, विशाल कुल, ऊंचे कुल में जन्म लेने पर भी संभवाहा विद्याहीना ना शोभन्ते, विद्या से रहित व्यक्ति शोभा नहीं पाते। जैसे निर्गंधा एग्जाम्पल दिया है, देखने में सुंदर होते हुए भी पलाश के फूल देखने में बड़े सुंदर होते हैं, देखने में सुंदर होते हुए भी सुगंध विहीन पलाश के फूल शोभा नहीं देते। देखने में सुंदर है, खुशबू ही नहीं आ रही उसमें, तो फिर कोई भी उसको नहीं लेगा, लेकिन वो शोभा मान नहीं होते फिर, ठीक है। सुखार्थी ने कुतो विद्या, विद्यार्थी ने कुतः सुखम, सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम, विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम। Very important, last two very important. सुखार्थी ने कुतो विद्या, कहते हैं सुख अर्थी ने, अर्थी ने होता है चाहना किसी चीज को, राइट। वैसे आप सुखार्थी भी लिख सकते हो, लेकिन बड़ी ई की मात्रा लिखोगे जब आंसर में लिखोगे, ठीक है। सुखार्थी को विद्या कहाँ, विद्यार्थी को सुख कहाँ, कुत्ता का मतलब होता है सुख, सॉरी कहाँ, ठीक है। तो सुखार्थी को विद्या कहाँ, विद्यार्थी को सुख कहाँ। सुखार्थी को, सुखार्थी व त्यजेत विद्याम, त्यजेत होता है छोड़ देना चाहिए, सुखार्थी को विद्या छोड़ देनी चाहिए। विद्यार्थी व त्यजेत सुखम, विद्यार्थी को सुख छोड़ देना चाहिए।
मतलब सुख चाहने वाले को विद्या कहाँ, विद्यार्थियों को सुख कहाँ। यदि सुख चाहने वाला है तो विद्या छोड़ देनी चाहिए, यदि विद्या चाहने वाला है तो सुख त्याग देना चाहिए। एक ही चीज मिलेगी ना, या सुख मिलेगा या विद्या मिलेगी। ये शाम न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्म ते मर्त्यलोके भुवि भारभूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति। मर्त्यलोके क्या होता है? धरती पर, राइट। मृगाश्चरन्ति पशुओं के समान विचरण करते हैं, वॉन्डर लाइक एनिमल्स। मनुष्य रूपेण मनुष्य के रूप में, भारभूता भार स्वरूप। अब क्या बनी इसकी लाइन? ये शाम ना विद्या, ये शाम होता है जिसके पास, क्या क्या नहीं है जिसके पास, सुन लीजिए, जिसके पास ना विद्या है, ना तपस्या है, ना दान है, ना ज्ञान है, ना अच्छा स्वभाव है, ना कोई गुण है, ना धर्म है, ये सारी क्वालिटीज अगर जिसके पास नहीं है, ते मर्त्य लोके, वे धरती पर, वे लोग धरती पर भार स्वरूप, भारभूता, भार स्वरूप होकर, भुवि मतलब होकर, मनुष्य के रूप में पशुओं के समान विचरण करते हैं। क्लियर? तो जिसके पास विद्या नहीं होती, तपस्या नहीं होती, दान नहीं होता, ज्ञान नहीं होता, और जिसका अच्छा स्वभाव भी नहीं होता, और कोई गुण नहीं जिसके अंदर, ना धर्म की कोई बात है, वो लोग इस संसार में तो पशु बनकर घूमते हैं। आंसर इन संस्कृत एक्सरसाइज की तरफ आ जाते हैं। एक्सप्लेनेशन I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। शब्दार्थ आपको याद करने हैं, उससे अनुवाद समझने में भी आसानी होगी आपको। आंसर इन संस्कृत, प्रवासेशु मित्रम का, कहता है विदेशों में मित्र कौन है बच्चों? विद्या। तो प्रवासेशु ऊपर से लिखा, मित्रम ऊपर से लिखा, बस का की जगह विद्या याद करना है और अस्ति लिख लेना है। विद्यार्थी को क्या छोड़ देना चाहिए? विद्यार्थी ऊपर से देख लिया, त्यजेत ऊपर से देख लिया, किम की जगह सुखम, विद्यार्थी को सुख त्याग देना चाहिए। खर्च करने पर कहता किसमें वृद्धि होती है? तो वे ऊपर से लिखा, कृत्य ऊपर से लिखा, विद्याधनम, बाकी ऊपर से वृद्धि आयाति, मैंने अलग कर दिया, आप चाहें तो वृद्धि में आयाति एक साथ भी लिख सकते हैं, ठीक है। विद्याहीन कथम ना शोभनते, विद्याहीन कैसे शोभा नहीं देते? जैसे पलाश के फूल देखने में तो सुंदर हैं लेकिन खुशबू नहीं होती तो शोभा नहीं देते। विद्याहीना निर्गंधा की शुंका इवना शोभनते। देवे क्या पूज्यते, कहता जो देवता लोग होते हैं वो किसकी पूजा करते हैं? विद्यावान की, जो पढ़ा लिखा इंसान है, ठीक है। तो विद्या मित्रम प्रवासेशु माता मित्रम गृहेशु च, विद्या विदेशों में मित्र है और माता घर में मित्र है। सुखार्थी व त्यजेत विद्याम विद्यार्थी व त्यजेत सुखम, सुखार्थी को विद्या छोड़ देनी चाहिए, विद्यार्थी को सुख छोड़ देना चाहिए। विद्याहीना ना शोभनते, कहता विद्या से हीन शोभा नहीं देते, जैसे पलाश के फूल समझाए ना आपको। सुखार्थी को विद्या कहाँ, विद्यार्थी को सुख कहाँ।
अकुलीनो अपि छोटे कुल में पैदा होने से विद्या वांदे देवरपि, लेकिन अगर कोई पढ़ा लिखा है तो देवता भी उसकी पूजा करते हैं। प्रवासेशु विभक्ति कौन सी है? सप्तमी। आप राम की विभक्ति अगर याद की हुई है तो रामेशु वर्ड पता चल जाएगा आपको, सप्तमी विभक्ति है, बहुवचन का है, राइट। विद्यार्थी प्रथमा विभक्ति एक वचन। कै किम की विभक्ति है? पुल्लिंग की, प्रथमा विभक्ति एक वचन। कुलेन तृतीया विभक्ति, रामेन आपने किया ही हुआ है, तृतीया विभक्ति एक वचन। देहिन है षष्ठी विभक्ति एक वचन। चलिए नेक्स्ट संधि विग्रह है। मृगाश्चरंती, बस आधा श बीच में से हटाया, विसर्ग लगा ली, मृगाह प्लस चरंती। वृद्धिमायाति, तो आपने क्या किया? वृद्धि प्लस आयाति। सुखार्थी ने सुख प्लस अर्थी ने, ठीक है। अकुलीनो अपि, चाहे तो अकुलीनो को लिख सकते हैं, ना चाहे तो अ जो एस बना बना हुआ है ना प्लुत स्वर, तो आप क्या कर सकते हैं, अकुलीनो प्लस अपि या अकुलीन के आगे विसर्ग लगा देंगे, प्लस अपि लिख देंगे। कोशो अयम, कोशा प्लस अयम। वाक्य बनाने थे संस्कृत में। सुखार्थी, सुखार्थी को विद्या छोड़ देनी चाहिए, सुखार्थी विद्याम त्यजेत। मित्रम प्रवासेशु विद्या मित्रम अस्ति। अगर नहीं मुश्किल लग रहा है याद करने में, वैसे तो इतनी बार सुन लिया आपने, तो आप इजी सा बना लो, सै मम मित्रम अस्ति, वह मेरा मित्र है। यौवन, रूप यौवन संपन्ना विद्याहीना ना शोभन्ते, सिर्फ सुंदरता ही हर जगह काम नहीं आती। कुलेन किम कुलेन विशालेन, बड़े कुल में पैदा होने से क्या। सुखम विद्यार्थी ना कुत्ता है सुखम, विद्यार्थी को सुख कहाँ। तो जल्दी मिलते हैं आपको आपके अगले चैप्टर के साथ, तब तक आप रिटर्न अनुवाद देखिए। चैप्टर 16 है आपका पत्रालय, वो भी अपलोड कर दिया जाएगा। आप तब तक इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, और जहाँ पे समझ में ना आए आप कमेंट बॉक्स में बेझिझक लिख दीजिए। Okay, all the best for your exam. Video को लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा और दोस्तों को शेयर किए बिना भी नहीं जाइएगा, क्योंकि विद्या का महत्व आपने अभी अभी सुना है कि विद्या बांटने से ही बढ़ती है। तो I hope आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे। Good bye students.